दीपावली तक पांच दिन खरीदारी के लिए बहुत शुभ है। धनतेरस पर बन रहा है सिद्ध योग। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। सनातन संस्कृति में कार्तिक मास बहुत महत्वपूर्ण है। कार्तिक मास पर्व त्योहारों से भरा हुआ है। यह माह धनतेरस, छठ आदि इसी दरमियान आते हैं। आपको बता दें कि दीपावली का जो यह पर्व है यह काफी पवित्र है। इस दरमियान धनतेरस, दीपावली, छठ आदि पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह पर्व मनाते हुए लोगों में बहुत उत्साह का माहौल दिखता है। दीपावली त्योहारों का शुभारंभ धनतेरस से प्रारंभ हो जाता है। धनतेरस त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है, जो कि इस वर्ष 29 अक्टूबर को है। इस साल दीपावली तक पांच दिन खरीदारी के लिए बेहद ही शुभ है। लोग अपनी सुविधा के अनुसार घर, सोना चांदी, बर्तन, गाड़ी, जमीन, पीतल का सामान, इलेक्ट्रॉनिक सामान आदि की खरीदारी चाहे तो कर सकते हैं। धनतेरस के दिन सिद्ध योग बन रहा है। इस योग में खरीदारी अति लाभकारी होगी। साथ ही इस दिन धार्मिक अनुष्ठान करना मंगलकारी सिद्ध होता है। धनतेरस के मौके पर धातु खरीदना शुभ माना जाता है। इस दिन सोना, चांदी, तांबा, पीतल, कांसा आदि खरीद सकते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस दिन किसी भी चीज की खरीदारी करते हैं उसमें पांच गुना की वृद्धि होती है। आपको बता दें कि 28 अक्टूबर इस साल जो है रंभा एकादशी सिद्ध योग में मनाई जाएगी। इस दिन से मां लक्ष्मी का आवाहन शुरू होगा। इस योग में चांदी के आभूषण, मवेशी उपकरण, तांबे की वस्तु, इलेक्ट्रॉनिक सामान, उपकरण आदि खरीदना शुभ होगा। खासकर 29 अक्टूबर इस दिन धनतेरस और धन धनवंतरी जयंती मनाई जाएगी। इस दिन सिद्ध योग का संयोग भी बन रहा है, जिसे अबूझ मुहूर्त कहा जाता है। इसमें सोना, चांदी का सिक्का, लक्ष्मी और गणेश भगवान की मूर्ति, बर्तन, झाड़ू, घरेलू सामान, दिया, वाहन, मिट्टी के बर्तन खरीदना, व्यापार शुरू करना, यह सब बहुत शुभ फलवर्धक होगा। 30 अक्टूबर दीपावली से एक दिन पहले हनुमंत जयंती का शुभ संयोग बन रहा है। इस दिन वैधृति योग का संयोग बन रहा है। इस योग में गृह उपयोगी सामान के साथ अन्य उपयोगी सामान भी खरीद सकते हैं। खरीदारी करना लाभदायक सिद्ध होगा।
इकतीस अक्टूबर दीपावली इसी दिन है। इस दिन प्रीति योग बन रहा है। इस योग में खरीदारी करना बहुत ही लाभकारी होगा। इस दिन पूजन सामग्री, वस्त्र, शुभ मुहूर्त में भगवान गणेश और माता लक्ष्मी का पूजन करने से सुख, वैभव, संपत्ति, यश की प्राप्ति होती है।